नमस्कार दोस्तों, Radiography Simplified में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है TLD, which stand for thermoluminescent dosimeter. आज हम TLD के बारे में पढ़ेंगे, which stand for thermoluminescent dosimeter. ये एक प्रकार का radiation detection device होता है जिसको हम यूज़ करते हैं for personal dose monitoring and also calculate the patient dose. It is based on the principle of thermoluminescence. Thermoluminescence property होती है सर्टन मटेरियल की जो light emit करते हैं जब आप उसको हीट से स्टिमुलेट करते हैं। कॉमनली यूज thermoluminescence material जो हैं वो हैं lithium fluoride, calcium fluoride, lithium borate और calcium sulphate. India में dysprosium doped calcium sulphate embedded Teflon TLD को यूज़ किया जाता है। ये दो प्रकार के होते हैं, चेस्ट बैचेस जो एस्टिमेट करते हैं होल बॉडी डोज को और रिस्ट बैचेस जो एस्टिमेट करते हैं एक्सट्रीमिटीज डोज को। TLD में बेसिकली दो कंपोनेंट्स होते हैं। पहला है TLD cassette जिसको हम कार्ड होल्डर भी बोलते हैं। दूसरा है TLD card. आप जो डायग्राम देख रहे हैं ये TLD cassette का है, ये फ्रंट वाला हिस्सा है और नीचे वाला हिस्सा बैक वाला हिस्सा है। इसमें तीन filter लगे होते हैं। पहला मेटेलिक filter होता है, दूसरा plastic filter होता है, तीसरा open filter होता है। बैक में भी पहला filter metallic होता है, दूसरा plastic का होता है, तीसरा open filter होता है। पहला filter metallic filter होता है जो कॉम्बिनेशन होता है aluminum और copper का, जहां aluminum की थिकनेस 1 mm होती है और copper की थिकनेस 0.9 mm होती है। Aluminum जो होता है वो face toward the radiation source और जो copper होता है वो near to the TLD disc. इसकी surface density 1000 M G per centimetre square होती है। Diameter 15.6 mm का होता है। बैक में भी सेम कंपोजिशन का filter लगा होता है। Filter सेकंड की बात करें तो ये थिक plastic filter होता है जिसकी थिकनेस 1.5 mm होती है। बैक भी सेम ही होता है। इसकी surface density 180 M G per centimetre square होती है और जो थर्ड filter होता है वो open filter होता है। Second is TLD card. ये बेसिकली तीन disc होती हैं जो dysprosium doped calcium sulphate Teflon disc की बनी होती हैं। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं, यहाँ पर तीन disc हैं। इसकी जो डायमेंशन होती है वो होती है 13.3 mm diameter and 0.8 mm thickness. These three clips are mechanically clipped over three symmetrical circle hole each of diameter 12 mm on a nickel plated aluminum plate, and this plate has a dimension of 52.5 mm into 29.9 mm into 1 mm. एक इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा, इस प्लेट में एक we cut होता है which permit loading in plastic cassette only in one direction.
इसके अलावा TLD कार्ड को एक ब्लैक कलर के पॉलिथीन से कवर्ड किया जाता है to protect it against damage. चलिए इसकी वर्किंग को भी देख लेते हैं। पहले स्टेप में TLD ionizing radiation से एक्सपोज होते हैं और radiation इंटरेक्ट करते हैं फास्फोरस क्रिस्टल से और अपनी इंसिडेंट एनर्जी को डिपॉजिट कर देते हैं। यहाँ पर फास्फोरस क्रिस्टल कैल्शियम sulphate है। क्रिस्टल जब एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है तो उसके एटम्स आयोनाइज हो जाते हैं, जिससे वो फ्री इलेक्ट्रॉन को प्रोड्यूस करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन क्रिस्टल के अंदर ही ट्रैप हो जाते हैं।
Second step is reading. TLD badge को एक स्पेशल मशीन के अंदर स्पेसिफिक टेम्परेचर पर हीट किया जाता है। इस मशीन को हम TLD रीडर बोलते हैं। हीट करने की वजह से क्रिस्टल लैटिस वाइब्रेट करते हैं और इसकी वजह से ट्रैप्ड इलेक्ट्रॉन रिलीज़ हो जाते हैं। रिलीज़ होने के बाद इलेक्ट्रॉन अपने ground state पर वापस आ जाते हैं और इस प्रक्रिया के दौरान वो लाइट को एमिट करते हैं, which is proportional to the X-ray photon striking the phosphor crystal. जो लाइट इमिट होती है उसको photomultiplier tube रिकॉर्ड कर लेता है या कैप्चर कर लेता है and it is readed as glow curve chart.
Based upon the glow chart curve obtained from TLD and algorithm as per Bhabha Atomic Research Center India, we can calculate dose received by an individual. Value for whole body radiation worker के लिए 20 मिली सीवर्ट्स 1 ईयर, 5 साल के लिए इसकी वैल्यू 100 मिली सीवर्ट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नॉन radiation वर्कर के लिए 2 milli sieverts 1 year. Partial body dose की बात करते हैं तो एक्सट्रीमिटीज़ के लिए 500 मिली सीवर्ट्स, आई लेंस के लिए 150 मिली सीवर्ट्स।
अगर ओवर एक्सपोज केस की बात करें as per AERB recommendation, chest के लिए 10 मिली सीवर्ट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए फॉर क्वार्टर ऑफ ईयर के लिए, रिस्ट के लिए 250 millisieverts. If the value is below the recordable value of 0.05 millisievert, the reading will come out as 0. चलिए एडवांटेज पर भी नज़र डाल लेते हैं। इसका हम दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं and it can measure great range of doses, मतलब इसकी जो सेंसिटिविटी होती है वो काफ़ी बेटर होती है। कॉम्पैक्ट साइज होता है और लेस एक्सपेंसिव होता है। लीनियरिटी ऑफ डोज रिस्पॉन्स का काफ़ी अच्छा होता है। Direct reading of personal doses.
Disadvantage की बात करें तो पहला है लैक ऑफ यूनिफॉर्मिटी, मतलब बैच को कैलिब्रेट करने की ज़रूरत पड़ती है। Second is light sensitivity, third is fading, fourth is no permanent record, fifth dust on the detector will glow that will produce false reading.
इंस्ट्रक्शन एंड गाइडलाइन, आपको TLD कार्ड को किसी के साथ भी शेयर नहीं करना है क्योंकि ये स्पेसिफिकली एक ही radiation वर्कर को अलॉट होता है। जब भी आप radiation फील्ड में काम करें आपको इसे पहन के रखना है। TLD कार्ड को कभी भी radiation area, hot plate, oven और बर्नर के पास नहीं छोड़ना है। TLD कार्ड की ब्लैक पॉलीथीन कवर को आपको ओपन नहीं करना है और डैमेज TLD कार्ड का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। TLD कार्ड को कैसेट होल्डर में लोड किए बिना इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपका TLD कार्ड एक्सीडेंटली radiation से एक्सपोज होता है तो उसको डिपार्टमेंट के आरएसओ को इन्फॉर्म करना है। Use of TLD, it should be worn at a chest level to record whole body equivalent dose. अगर आप लेड एप्रन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको उसको लेड एप्रन के अंदर पहनना है, बाहर नहीं, और इसकी प्लेसमेंट चेस्ट लेवल पर होनी चाहिए। TLD प्राप्त करने के लिए Aventech laboratory private limited Chennai में अप्लाई करना होता है, which is AERB approved calibration lab. जब भी कोई इंस्टीट्यूशन या हॉस्पिटल एवेंटेक प्राइवेट लैब में TLD personal monitoring service के लिए अप्लाई करता है तो वो उनको पीएमएस फॉर्म और personal data form along with user manual भेजते हैं, जिसको एप्लीकेंट को ड्यूली फिल करके एवेंटेक प्राइवेट लैब को भेजना होता है।
इसका सर्विस पीरियड quarterly बेसिस पे होता है। अगर किसी radiation वर्कर को 100 मिली सीवर्ट से ऊपर का डोज लगता है तो उसको कुछ हेमाटोलॉजिकल टेस्ट परफॉर्म करने होते हैं, which include differential blood count and chromosome aberration test at BARC Mumbai, और उसको फॉलो अप करने को भी कहा जाता है।
TLD के बेसिकली दो पार्ट होते हैं, पहला होता है कैसेट होल्डर, दूसरा होता है TLD कार्ड। कैसेट होल्डर में तीन filter लगे होते हैं, पहला होता है मेटेलिक, दूसरा होता है प्लास्टिक और तीसरा होता है ओपन। इसे ओपन करने के लिए इसके अंदर एक एरो दिया होता है, ये इसका फ्रंट पार्ट है और ये इसका बैक पार्ट है। क्लिप करने के लिए आपको एक क्रोकोडाइल क्लिप दिया होता है। इसके अलावा TLD कार्ड पर तीन dysprosium doped calcium sulphate Teflon disc लगी होती है, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं। बस यही था आज का video. अगर आपको video पसंद आया हो तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले video के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thanks for watching. जय हिंद।